दो दिन से लीडरशिप है बैंक्स की।
एक ही चीज याद रखिए दीप, अभी तो और चलेगा, अभी तो और बढ़ेगा। तो ये वो रशिया के पोल वोल्ट एथलीट थे <laughs> सर्गेई बुबका, जिन्होंने खुद अपना 32 बार या कुछ 32 तक तो मुझे याद है, 32 बार उन्होंने अपना वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा।
हाँ सर्गे बुबका मुझे अब याद हो गया ये। हाँ।
ये हमारे Nifty Sensex bank, bank Nifty Sergei Bubka है।
सब करेंगे ही करेंगे।
बार बार लगातार यही अपना रिकॉर्ड तोड़ेंगे। कल आपको सुबह इसीलिए मैं बोल रहा था कि आज भले ये गिफ्ट Nifty आपको नीचे दिख रहा था, लेकिन हमारा मानना था कि आज फिर से हाई बनेंगे।
Yes यस
bank Nifty driving seat पर होगा, पूरे दिन रहा भी। पहले बैंक Nifty ने लाइफ हाई बनाया, फिर Nifty ने बनाया, और आज फिर से no point for guessing, no point for analysing, I don't want any point, लेकिन आज फिर से हम नया लाइफ हाई बनाएंगे, हंड्रेड परसेंट बनाएंगे, बनाना ही है।
फिर Nifty ने बनाया। बनाएंगे।
Nifty और Sensex पे पक्का बनाएंगे, बैंक Nifty पे कोशिश करेंगे, क्योंकि बैंक Nifty पे अब थोड़े हायर लेवल नजर आ रहे हैं डेटा के लिहाज से, बट कोई ऐसी समस्या वाली बात है नहीं।
Yes sir
So I think all is set. कल का सेशन किसी तरह से खराब नहीं था। मैं बोल रहा हूँ लाइफ टाइम हाई पे जिस तरह की तेजी होनी चाहिए और जिस तरह का सेशन यही चाहिए, हर एक लेवल पर खरीदारी और हर एक लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग हो, हर एक लेवल पे बायर और सेलर को अपना दिमाग लगाकर ट्रेड करने का, इन्वेस्ट करने का प्रॉपर मौका मिले।
यस सर यही चाहिए। करेक्ट ट्रू
वो बाजार की डेप्थ बताता है, लिक्विडिटी बताता है, है ना। नहीं तो क्या gap up gap down opening किसी के लिए अच्छी नहीं है। ठीक है, आपको लग सकता है अरे वाह मेरे पास थे शेयर, ऊपर खुल गया नीचे खुल गया, वो खुश होने के लिए ठीक है, मार्केट के लिए नहीं।
मार्केट के लिए नहीं,
मार्केट तो जितना स्क्रीन पर ट्रेड हो, जितने लेवल आपको सपोर्ट स्क्रीन पे आए, जितने रुकावट के लेवल स्क्रीन पे दिखे, वहां दोनों तरफ ट्रेड हो, इससे बढ़िया क्या।
इससे बढ़िया क्या।
तो तभी तो आपको पता चलता है कि ताकत क्या है, तभी आपको पता चलता है कि जो ट्रेड कर रहा है उसका कन्विक्शन क्या है।
करेक्ट सर
आपको तेजी करनी तो भी आप में भरोसा होना चाहिए, मंदी करनी तो भी आप में भरोसा होना चाहिए, और स्क्रीन के होना चाहिए। Gap down gap up opening तो किस्मत से होती है,
राइट
स्किल से नहीं होती, है ना।
ट्रू सही बात है।
सो आपकी स्किल कब दिखती है कि आपने किस लेवल पे एंटर क्या सोच के किया। So I think perfect market है, कोई चिंता की बात नहीं। लाइफ हाई बनाने को फिर तैयार है। बहुत क्रिस्टल क्लियर लेवल क्लियर है दीप, कहाँ सपोर्ट है, कहाँ रुकावट है, और ये जिस तरह की स्पीड से बाजार चल रहा है, और सबसे बड़ी बात ब्रॉडर मार्केट देखिए।
मैं वही।